सो जी हां गाईज GST में रेट चेंज होने वाला है 5% से 12% और किसी किसी कंडिशन में वो 12% रेट हो जाएगा 6% नोटिफिकेशन ओल्री गैजट में नोटिफाई कर दी हैं नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी मेरी टेलिग्राम में इसको easy language में समझते हैं सो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल बटन को प्रेस कर लो और वीडियो को लाइक करना मत भूलना विकोज आपका एक लाइक गैज हमें काफी motivate करता है ऐसी वीडियो अपडेट्स टाइमली शेर करने में सो लेट्स गेट स्टाटिड नॉटिविकेशन नंबर है 1 2022 सेंटर टेक्स रेट डेटा 31 मार्श 2022 क्या किया इस नॉटिविकेशन ने इस नॉटिविकेशन ने शेडियोल 1 में जो रेट लिखा हो था 5% 2.5% CG 2.5% SG इस रेट को क्या कर दिया है जो भी इसमें एंट्रीज लिखी थी रेटिंग देटू शेल बी ओमेटिड उनको डिलीट कर दिया है और एक नए शेडियोल 2 में 6% एक रेट डाला है मतब 6% CG 6% SG after serial number 176A the following serial number and entries shall be inserted मतब अब ये entries के against 12% rate लगने वाला है और ये किस notification को amend कर रहा है further जो further amend किया जा रहा है existing notification number थी 1 oblique 2017 उसको amend किया जा रहा है basically यहाँ पर बात किया जा रहा है ये HSN आपके सामने आ रहे हैं ये है building bricks के regarding ये roofing tiles के regarding वहाँ पर rate 5% से 12% हो रहा है बट अब ये condition है एक कि 12% जो rate change हो रहा है जैसे कि अभी क्या लग रहा है 5% 2.5 CG 2.5 SG ये rate change हो के क्या हो जाएगा 12% 6% CG 6% SG बट एक condition एक ऐसी है कि ये जो 12% है ये हो जाएगा change होकर 6% 3% CG 3% SG अब उसको समझते है condition क्या है और ये notification effective हो रही है 1st April 2022 से बट बिफोर देट गाईज लेट्स टोक अबट क्लियर प्रो एप लिंक इस इन डिस्क्रिप्शन बिकोज क्या हो गाईज अगर आप अपना काम अपने mobile phone से कर लो laptop या desktop की आपको requirement ना पड़े आप filing tracker चेक कर सकते हो चलांस create कर सकते हो reminders बेज सकते हो सबसे बड़ी बात आप reports को download कर सकते हो GSTR 1 3B जो आप फाइल करते हो उसकी acknowledgement को पी आप अपने mobile phone से download करके clients को share कर सकते हो HSN या SEC के बारे में जानना है यहाँ से आप जान सकते हो Client की list को यहाँ पर add करना है Multiple clients आप photo click करके यहाँ पर add कर सकते हो काफी useful app है guys, link आपको description box में मिल जाएगा कोई भी आपका feedback हो, comment box पर बताना, मत बूलना So let's get started Tools पर click करना है, यहाँ पर सारी features दिख रही है Coming soon पर चलते है, calendar feature Because जैसे notifications आती है, date change हो रहती है तो वो date यहाँ पर capture कर ली जाएगी Like for example, 1 की date है 11th, अगर वो change हो रही है 3B की date है 20th, अगर वो change हो रही है तो यहाँ capture कर ली जाएगी, जो कि आपके लिए काफी helpful रहेगा Refer and earn feature, आप refer करके earn कर सकते हो सबसे बहले बात करते हैं regarding reports यहाँ पर click करो Reports में guys आपको मिल रहे है, अभी March month में कोई भी report generate नहीं हुई है मैं यहाँ पर जाओंगा, Feb select करूंगा, OK करूंगा तो यहाँ पर आपको मिल रहे है 2B, because आपका 2B base है तो जिन-जिन clients के case में 2B applicable हो रहा है उनकी reports यहाँ पर download हो गी है जिनके case में कुछ purchase का data होगा आप simply यहाँ पर download कर सकते हो और clients को भेज सकते हो Coming to one of the best feature of this app is CHTR 1 and 3B आप download कर सकते हो, clients को भेज सकते हो जोकि यह feature आपको जल्दी मिल जाएगी back करते हैं, चलते हैं hsn oblique ssc finder पर continue पर click करो for example आप type करते हो 9966 आपको दिख सकता है यहाँ पर कि इस code पर क्या details है service की, क्या rate चल रहा है service पर यहाँ पर click करते हो 4 digit है आपके सामने data आ रहा है 6 digit है आपके सामने data आ रहा है तो काफी helpful रहेगा, आप mobile phone से access कर सकते हो अब चलते हैं filing tracker पर click on this, यहाँ पर period select करते हैं feb का, ok करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने दिख रहा है कि ght1 आपकी कितनी file होगी है कितनी missed है, 3B कितनी file होगी है आपको simply यहाँ से एक बार refresh कर लेना, सारा status यहाँ पर update हो जाएगा, यहाँ पर click करोगे तो आपको पता लगेगा, कि कौन से client की miss होई है, जो कि आपके लिए काफी helpful रहेगा, क्योंकि बार-बार आपको portal पर login नहीं करना पड़ेगा coming to the bulk feature of चलान creation, यहाँ पर click करो clients को select कर लो, for example हम यहाँ click करते है, create चलान, और यह option रहगा monthly filers के लिए बिलकुल भी नहीं, because monthly filers are not eligible for 35% यह सिरफ quarterly filers के लिए है, आपको continue पर click करना है, capture code डालना है और अपना चलान generate कर सकते हो multiple clients के लिए, coming to the news feature, जो भी latest updates आ रही है, आपको यहाँ पर मिल जाएंगी like 31st March was the last date for application under GST composition scheme, या LUT filing या for any tax saving planning for ITR, तो सारी updates आपको यहाँ पर मिल रही है अब अगर आपको GSTN number add करना है, आपको simple home button पर जाना है, click on this add client button, quick scan with camera, आपको कुछ भी manually add नहीं करना है, मैंने एक number search किया Google पर, आपको simple इसे scan करना है, यह आपके सामने details आ रही है, आप यहाँ पर click करोगे तो देख सकते हो कि उनकी 1 और 3B file हो चुकी है जो कि help करेगा आपको कि हाँ आपका vendor compliance कर रहा है यह नहीं कर रहा, because vendor अगर 1 file कर रहा है, जो आपका supplier है, अगर वो supply करेगा GST 1 file करेगा और payment करेगा 3B में, तब ही आपको उसका input tax credit मिलने वाला है, 2B में reflect करना चाहिए, मतलब communication है 1 में file करना चाहिए, तो आप ITC claim कर सकते हो, लिंक आपको description box में मिल जाएगा go and share with your colleagues and earn the referral amount, thank you similar notification IGST में आग ही है, जाके download कर लेना मेरी telegram में से, अब notification number के 2 oblique 2022, अब ये notification क्या बात करती है, जो हमने उपर HSN देखे, items आपके सामने हैं, कि rate हो जाएगा 3%, मतलब 6% total IGST हो गया, 3% CGST, 3% SGST condition इतनी है, कि जब भी आप ये bricks को supply करने वाले हो, इसके उपर जो भी input यूज हो रहा है, उसका आप ITC claim ना करो example बताते हैं rate क्या हो गया, 12%, बट किसी condition में 12% क्या हो जगा 6%, अब 6% की condition क्या है, कि जो भी input यूज कर रहे हो, bricks के लिए, उसके उपर जो भी ITC बनता है न, वो claim ना करना, अगर claim नहीं करोगे, तो output पे आप 6% rate लगा सकते हो, 3% CG 3% SG, so conclusion इसकी 12% rate हो जाएगा with ITC, आप input पर ITC claim कर सकते हो, और supply की उपर 12% ITC लगा सकते हो, मतलब GST चार्ज कर सकते हो, 6CG, 6SG बट अगर आपको supply पर 6% लगाना है, तो उस case में input tax credit आपको नहीं मिलेगा notification मैंने telegram में share कर दिया है, उसका link है description box में, similar notification आपको IGST में मिल रही है ये भी आपको मेरे मिलेगी telegram में UGST में भी similar notification है effective और ये 1st April 2022 से, जाकर download कर सकते हो वीडियो को like करना, मत भूलना चैनल पर नए आदो चैनल को subscribe कर ले न till then good bye and thank you so much प्रोप्ट को ब्रेग्पराईज से, लड रसे दू जाए